Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका UP Police Constable का एग्ज़ाम होने वाला है 18 फरवरी 2024 को, उसी के जनरल हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, UP Police Constable की एग्जाम डेट घोषित कर दी गई है। 18 फरवरी 2024 को इसका एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 45 से 46 दिन शेष बचे हुए हैं। दिसंबर ख़त्म हो चुका है और जनवरी लग चुकी है। तो आज मैं आप लोगों के लिए जनरल हिंदी के कुल 50 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 50 क्वेश्चंस में 45 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आप लोगों की जो जनरल हिंदी की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो एक क्वेश्चंस के लिए आपको 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन हमारा रहेगा, विनु पग चले सुने विनु काना, कर विनु कर विनु कर्म करे विधि नाना। इसमें कौन सा अलंकार है? विरोधाभास, विषयोक्ति, विभावना, विसंगति। तो यहां पर हो जाएगा विभावना अलंकार। और क्यों हो जाएगा वो भी जान लीजिए, क्योंकि बिना कारण के कार्य हो रहा है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा विभावना अलंकार। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है, अधोलिखित में से कौन पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? बुंदेली, ब्रज, कन्नौजी, बघेली। अधोलिखित में से कौन पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए बघेली जो है ना, ये पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। तो जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम है। चूज कीजिए आंसर आप लोग। पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी। ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, हिंदी भाषा की लिपि है। परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन, पेपर में ये क्वेश्चन 100% छपेगा, ये मानकर चलिए आप लोग, ठीक है। हिंदी भाषा की लिपि कैसी है? खरोष्ठी, ब्राह्मी, देवनागरी, इनमें से कोई नहीं।
तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शंस की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेशन को शेयर कर दीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मानक भाषा नहीं है? अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, अवधी। निम्नलिखित में से कौन सी मानक भाषा नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए अवधी जो है ना, ये मानक भाषा नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्नलिखित क्रिया संबंधी अशुद्धियों वाले वाक्यों में से शुद्ध वाक्य चुनिए। माथा गूंथना, प्रश्न पूछना, अभियोग लगाना, दही जमाना। निम्नलिखित क्रिया संबंधी अशुद्धियों वाले वाक्यों में से शुद्ध वाक्य चुनिए। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। We option, option आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, अशुद्ध वाक्य चुनिए। तो यहां पर आपको अशुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। मैं अनेकों विद्वानों से मिला हूं। तो जो भी अभ्यर्थी we options बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है? तो यहां पर आपको अशुद्ध शब्द की पहचान करनी है, कौन सी वर्तनी अशुद्ध है उसकी पहचान करनी है आपको। ऑप्शन नंबर सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, हंसी। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, पदार्थ की यथार्थ अथवा कल्पित ध्वनि को ध्यान में रखकर जो शब्द बनाए गए हैं वे कहलाते हैं। वे शब्द क्या कहलाते हैं आपको ये बताना है। अनुकरणवाचक। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नांकित में तद्भव शब्द है पक्षी, पुत्र, बावली, भिक्षा। निम्नांकित में तद्भव शब्द है, ये आपको बताना है। देखिए बावली जो है ना, ये आपका तद्भव शब्द हो जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नांकित शब्दों में एक शब्द कल्प वृक्ष का पर्यायवाची नहीं है। देवदारू, कल्पतरु, कल्पद्रुम या कल्पवु। जल्दी से आंसर दे सभी बच्चे। कल्प वृक्ष का पर्यायवाची नहीं है, ये आपको बताना है।
जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, संयुक्त शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन है, परीक्षा वाले क्वेश्चंस, परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन। संयुक्त शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? संयुक्त शब्द का विलोम शब्द होता है वियुक्त। क्या होता है? वियुक्त। तो जो भी अभ्यर्थी वी ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, एक शब्द से दूसरा शब्द, एक शब्द से दूसरा शब्द बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उत्पत्ति, रचना, व्युत्पत्ति, इनमें से कोई नहीं। एक शब्द से दूसरा शब्द बनाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। रचना कहते हैं। क्या कहते हैं? रचना। सेशन को शेयर कर दीजिए आप लोग एक बार और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। ऐसे क्वेश्चंस आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, रत्नाकर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बिल्कुल एग्जाम के लेवल का क्वेश्चन है जो कि आपकी परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। रत्नाकर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। रत्नाकर का पर्यायवाची शब्द होता है समुद्र। क्या होता है? समुद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाव का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अंगीठी, जल, धरती, आकाश। अलाव का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। देखिए अलाव का पर्यायवाची शब्द होता है अंगीठी। क्या होता है? अंगीठी। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अपील शब्द है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में बार बार पूछा गया है, पेपर में यह क्वेश्चन आपको छपा हुआ मिल जाएगा। अपील शब्द है, कुल इसमें मैं आपके सामने 50 क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं, 50 में आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं, 45 टारगेट रहेगा 45 का। 18 फरवरी को आप लोगों का एग्जाम आयोजित किया जाएगा, ये तो आपको लो, आप लोगों को पता ही होगा कि 18 फरवरी को एग्जाम होना है। समय आप लोगों के पास बहुत ही कम बचा हुआ है, तो सोच समझकर आंसर दीजिएगा और जो भी प्रैक्टिस सेट मैं आप लोगों के लिए ला रहा हूँ उनको लगाते चलिए आप लोग। आप किसी भी कोचिंग संस्थान से अगर तैयारी कर रहे हैं वहाँ से भी तैयारी कीजिए, अगर आप ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन भी तैयारी कीजिए, लेकिन जो मैं आपको प्रैक्टिस सेट दे रहा हूँ उन प्रैक्टिस सेट को आप लोग हल करते चलिए, ठीक है। इससे पहले वैकेंसी वर्ष 2018 में आई थी, इसके बाद ये वैकेंसी आई लगभग पाँच सालों के बाद वैकेंसी आई, अगले पाँच सालों तक कोई वैकेंसी नहीं आएगी, ये बिल्कुल क्लियर है, साफ साफ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। तो अपील शब्द कैसा शब्द है ये आपको बताना है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अपील शब्द जो है ना ये आपका तत्सम शब्द हो जाएगा। कौन सा शब्द हो जाएगा? तत्सम शब्द। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लालटेन शब्द है, परीक्षा में बार बार पूछा गया क्वेश्चन, लालटेन शब्द है तत्सम तद्भव देशज विदेशज।
हंड्रेड परसेंट पेपर में छपा हुआ आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा। लालटेन शब्द है, लालटेन शब्द जो है ना, ये आपका विदेशज शब्द है। कौन सा शब्द है? विदेशज। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कमल किस प्रकार का शब्द है? ऋण, यौगिक, योग ऋण, इनमें से कोई नहीं। कमल किस प्रकार का शब्द है? कमल जो है ना, ये एक ऋण शब्द है। कौन सा शब्द है? ऋण शब्द। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, लिखित वर्ण संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति को क्या कहते हैं? लिपि, भाषा, वर्ण, इनमें से कोई नहीं। लिखित वर्ण संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति को क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं लिपि कहते हैं। क्या कहते हैं? लिपि। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भाषा और लिपि है एक दूसरे के विरोधी, एक दूसरे के पूरक, एक दूसरे के प्रतिद्वंदी, डी है इनमें से कोई नहीं। भाषा और लिपि है एक दूसरे के पूरक। ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। परीक्षा में बार बार पूछा गया क्वेश्चन, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि हिंदी शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? हिंदू से, हिंद से, सिंधु से, इनमें से कोई नहीं। हिंदी शब्द की उत्पत्ति जो है ना, ये सिंधु से हुई है। किससे हुई है? सिंधु से। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? रोमन, गुरुमुखी, खरोष्टी, ब्राह्मी। देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है ये आपको बताना है। पेपर में छपने वाला क्वेश्चन, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? तो ब्राह्मी लिपि से हुआ। किससे हुआ है? ब्राह्मी लिपि। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा, पंक्ति में हिंदी का अर्थ क्या है? भारतवासी, हिंदू, भारत देश, इनमें से कोई नहीं। जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, भारतवासी। सेशन को शेयर कर दीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, देवनागरी लिपि किस प्रकार की लिपि है? परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन, छपने वाला क्वेश्चन। देवनागरी लिपि किस प्रकार की लिपि है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। देवनागरी लिपि जो है ना, ये अक्षरात्मक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, तत्सम शब्दों का मूल स्रोत है संस्कृत, पाली, अपभ्रंश, प्राकृत।
तत्सम शब्दों का मूल स्रोत है संस्कृत। तो ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सत्तर से सतहत्तर दिए गए मुहावरों का अर्थ क्या है? क्वेश्चंस क्या है? पौ बारह होना, परीक्षा में बार बार पूछा गया क्वेश्चंस, पेपर में छपने वाला क्वेश्चंस। पौ बारह होना, इसका मुहावरा क्या होगा? दांव हारना, कार्य सिद्ध होना, लाभ ही लाभ, प्रातःकाल। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शंस की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, लाभ ही लाभ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। शैतान की आंत, इसका मुहावरा क्या होगा? शैतान की आंत, शैतान की आंत यानी बहुत लंबी वस्तु। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अधधन गति, अधोगति किस संधि का उदाहरण है? तो ये आप देख रहे हैं, ये ऐसा अध में, ये यूं, ये होता है विसर्ग संधि का उदाहरण। तो ऑप्शन we जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसको पहचानने का जो तरीका है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन है प्रत्युन्नमति शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। प्रति यानी स्टार्टिंग का जो शब्द होगा वो आपका उपसर्ग होगा और लास्ट वाला जो शब्द होगा वो प्रत्यय होगा। अगर आप परिभाषा याद करेंगे तो जिंदगी में आप कभी नहीं याद कर पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर we की ओर जो जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है कृत्य प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? परीक्षा के लेवल का क्वेश्चन, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। जल्दी से आंसर दीजिए। संज्ञा के अंत में, सर्वनाम के अंत में, विशेषण के अंत में, क्रिया के अंत में। जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, क्रिया के अंत में। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, वर्ण किसे कहते हैं? परीक्षा में बार बार पूछा गया क्वेश्चन, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। ध्वनि को, शब्द को, छंद को, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी। अनुनासिक का संबंध होता है केवल नाक से, केवल मुंह से, नाक और मुंह दोनों से, इनमें से कोई नहीं। बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे, नाक और मुंह दोनों से। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शंस बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन है अनुनासिक व्यंजन कौन कौन से होते हैं? वर्ग के प्रथमाक्षर, वर्ग के तृतीयाक्षर, वर्ग के चतुर्थाक्षर, डी है वर्ग के पंचमाक्षर। अनुनासिक व्यंजन कौन कौन से होते हैं? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। वर्ग के पंचमाक्षर। जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, समास का शाब्दिक अर्थ है संक्षिप्त, विस्तृत, विग्रह, विच्छेद।
समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षिप्त। क्या होता है? संक्षिप्त। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देवासुर में कौन सा सवा समास है? देवासुर में कौन सा समास है? तो देवा अलग है और सुर अलग है। तो अगर ऐसा हो देवा का सुर, देवा का सुर यानी कर्ता ने कर्म को का, तो यहां पर कौन सा समास हो जाएगा? यहां पर हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। कौन सा? तत्पुरुष समास। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। देखिए इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है इसमें, क्योंकि देवा अलग है और सुर अलग है, तो इसमें तत्पुरुष भी हो सकता है और द्वंद्व भी हो सकता है। तो मेरे हिसाब से इसमें द्वंद्व होना चाहिए मेरे हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पाठशाला में कौन सा समास है? पाठ का शाला, पाठ का शाला ना, तो पाठ अलग है और शाला अलग है। तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधार या द्विगु। ऑप्शन ए की ओर जो जा रहे हैं सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, तत्पुरुष समास हो जाएगा। सत्तासी से नवासी लोक तृतीयों के विकल्पों में से उनके सही अर्थ विकल्पों का चयन कीजिए। क्वेश्चंस क्या है, ध्यानपूर्वक देखेगा। क्वेश्चन है छछूंदर के सिर में चमेली का तेल, इसका मुहावरा क्या होगा? छछूंदर के सिर में चमेली का तेल, इसका मुहावरा होता है अयोग्य व्यक्ति को उत्तम पद मिलना। तो जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हसुए के ब्याह में खुरपे के गीत, इसका मुहावरा क्या होगा? शादी के गीत गाना, जश्न मनाना, असंगत बातें करना, निचले स्तर की बातें करना। तो इसका मुहावरा होता है ऑप्शन नंबर सी, असंगत बातें करना। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नीम हकीम खतरे जान, इसका मुहावरा क्या होगा? नीम का पत्ता चबाना, नीम से हकीमी करना, खतरनाक चीजें, अल्पज्ञान भयंकर। तो जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शंस बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगी, अल्पज्ञान भयंकर। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस की। नब्बे से इक्यानवे निम्न प्रश्नों के भाववाचक शब्दों को पढ़ें। बूढ़ा का भाववाचक शब्द क्या होगा, ये आपको बताना है। बूढ़ा का भाववाचक शब्द क्या होता है? बुढ़ापा। बुढ़ापा आपका सही आंसर हो जाएगा। महान का भाववाचक शब्द क्या होगा? महान का भाववाचक शब्द क्या होता है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। महान का भाववाचक शब्द होता है महानता। क्या होता है? महानता। बानवे से तिरानवे देखेगा, निम्न प्रश्नों में विलोम शब्द को चुने। रिक्त का विलोम शब्द क्या होता है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। रिक्त का विलोम शब्द क्या होगा? तो रिक्त का विलोम शब्द होता है पूर्ण। क्या होता है? पूर्ण। ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, विशेष का विलोम शब्द क्या होगा? समान, सामान, सम्मान, सामान या रागी। विशेष का विलोम शब्द क्या होगा? तो विशेष का विलोम शब्द होता है सामान्य। तो ऑप्शन नंबर सी जो लोग बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। चौरानवे से पचानवे, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्धियों को छांटिए। तो यहां पर आपको अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। बताइए क्या आंसर होगा। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। 94 अवधि भाषा में ये आपका अशुद्धि वाक्य हो जाएगा, ठीक है। लोग यूं ही अक्सर बेकार की बातों में समय बर्बाद करते हैं, इसमें अशुद्ध वाक्य कौन सा होगा? अक्सर बेकार की। ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अब ये वाला क्वेश्चन देखेगा, कितना यूनिक क्वेश्चन है, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं वो क्या कहलाते हैं? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो वो शब्द कहलाते हैं तत्सम। क्या कहलाते हैं? तत्सम। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अनुरुक्त का विलोम शब्द क्या होगा? पेपर में काफी बार पूछा जा चुका है, जल्दी से आंसर दीजिए। अनुरुक्त का विलोम शब्द क्या होगा? पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। अनुरुक्त का विलोम शब्द होता है विरक्त। तो ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से किस समूह में सभी शब्द तत्सम है, यह आपको बताना है। शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि, ये सभी शब्द तत्सम हो जाएंगे। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेगा, किस समूह के सभी शब्द यौगिक हैं, ये आपको बताना है। 99 क्वेश्चंस का आंसर क्या होगा? रसोई घर, अनपढ़, पुस्तकालय, राजमहल, ये सभी शब्द यौगिक शब्द हो जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा आज का, किस समूह के सभी शब्द विदेशी हैं? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। किताब, सिनेमा, संतरा, ये सभी शब्द विदेशी शब्द हैं। तो ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो इसमें हम लोगों ने जनरल हिंदी के लगभग 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आप लोगों ने इन 50 क्वेश्चंस में 40 क्वेश्चंस, 45 क्वेश्चंस के आंसर दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आप लोगों की हिंदी की जो तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है, ठीक है। आप तैयारी कहीं से भी कर रहे हो, मैं फिर से बोल रहा हूँ, तैयारी आप कहीं से भी कर रहे हो, जो मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा रहा हूँ ऐसे प्रैक्टिस सेट आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ और जल्दी से जल्दी मैं आपको कोशिश करूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको कवर करा दूँ जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।